हेलो एवरीवन, आज हम लोग ये जानेंगे कि पाइथन को कैसे इंस्टॉल करेंगे, उसका कैसे पाथ सेट करेंगे, पाथ सेट करने के कितने तरीके हैं, कितनी तरीकों से हम अपने पाइथन का पाथ सेट करें करेंगे। चलिए पहले इंस्टॉल करते हैं पाइथन। पाइथन को इंस्टॉल करने के लिए आपने गूगल क्रोम खोल लीजिए, सर्च बार में पाइथन डाल लीजिए और जैसे ही डालेंगे आप पाइथन, इसमें लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड लिख के आएगा ऊपर, download the latest version of for Windows. अभी जो लेटेस्ट वर्जन चल रहा है पाइथन का 3.9.4 चल रहा है। तो मैं सजेस्ट करूंगा आपको कि आप पाइथन का लेटेस्ट वर्जन ही इंस्टॉल करें। ठीक, जैसे हम लोग डाउनलोड पे क्लिक करते हैं तो आपको एक डायलॉग बॉक्स खुल के आएगा कि आपको पाइथन कहाँ सेव करना है। आप जहां आपकी मर्जी है, आप चाहे डेस्कटॉप पे या किसी फोल्डर में या किसी दूसरे हार्ड एसएसडी में या हार्ड डिस्क में कहाँ कहीं भी इंस्टॉल करना चाहते हैं आप लोग, वहाँ पे आप लोग इसको सेव कर लीजिए। मेरे में ऑलरेडी हमने डाउनलोड कर रखा है तो हम सीधा आप डाउनलोड पे आते हैं। यहाँ लिखा है डाउनलोड ऑप्शन में पाइथन 3.9.4 हमारे में ऑलरेडी डाउनलोड है, तो हम इसको इंस्टॉल करते हैं। क्लिक कर देंगे इस पर। तो यहाँ जैसे ही आप क्लिक करेंगे पाइथन के जो एप्लीकेशन पर, उसमें ये ऑप्शन आएगा इंस्टॉल नाउ, कस्टमाइज, और नीचे लिख के आएगा ऐड पाथ 3.9। ये पहला एक स्टेप होता है कि पाथ को जब इंस्टॉल कर रहे हैं तभी पाथ को हम लोग सेट कर दें। बाय डिफॉल्ट ये जब इंस्टॉल होगा ये खुद ही अपना पाथ सेट कर लेगा। तो हम लोग यहाँ क्लिक कर देते हैं ऐड पाइथन 3.9 टू पाथ। तो हम कर लेंगे इंस्टॉल नाउ। इंस्टॉल नाउ जब करेंगे हम लोग तो डायरेक्टली ये अपना खुद का एक पाथ मत और एक डायरेक्टली जैसे कि सी से यूज़र में ऐप डेटा लोकल प्रोग्राम यहाँ पाइथन 3.9, ये आपका जो यूआरएल दिया रहा है एड्रेस, ये ऑटोमेटिक ले लेता है। और कस्टमाइज इंस्टॉल मतलब होता है कि हम लोग खुद उसको एड्रेस देते हैं, आप कहाँ पे उसको इंस्टॉल करेगा पाइथन। ठीक, तो हम लोग इंस्टॉल नाउ पे करते हैं, ये बाय डिफॉल्ट खुद से कर लेता है। ये इंस्टॉलिंग प्रोसेस हो रहा है, स्टेप प्रोसेस, ये कुछ टाइम लेता है, एक मिनट लेता है लमसम। ये डिपेंड करता है कि आपके कंप्यूटर की स्पीड कितनी है। ये देखिए हमारा पाइथन इंस्टॉल हो गया सक्सेसफुली, सेटअप वाज सक्सेसफुली। ठीक, तो हमारा हम अभी चेक करते हैं कि पाइथन क्या सच में इंस्टॉल हो गया है, कि उसका अगर पाथ सेट है कि नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे, सर्च बार में जाएंगे, यहाँ पे सीएमडी टाइप करेंगे कि कमांड होता है क्लिक कर देंगे, ये हमारा कमांड बॉक्स खुल के आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे लिखा आपको डायरेक्टली लिखी होगी सी यूज़र यूज़र, आपके में जैसा लिखा होगा, यहाँ पे सी लिखा होगा, आपका नेम लिखा होगा, या तक कुछ भी है। अब यहाँ पे डायरेक्ट टाइप करेंगे पाइथन, जैसे पाइथन टाइप करेंगे तो ये बता देगा आपके पास बाय डिफॉल्ट जो हमने इंस्टॉल किया था 3.9.8, बाय डिफॉल्ट मैंने मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल जो सेटअप डिफॉल्ट ले लिया है वो है 3.8.5, हमारे में ऑलरेडी पुराना वर्जन इंस्टॉल है, ठीक। तो ये हमारा पाइथन का सेल खुल के आ गया। ये जो आप ये देख रहे हैं ये पाइथन का सेल है। तो इसमें हम कुछ भी टाइप करेंगे, जैसे कि प्रिंट में हम लोग हेलो वर्ड टाइप करेंगे तो ये हेलो वर्ड हमारा आउटपुट दे देगा। या मतलब हमारा जो पाइथन है वो इंस्टॉल हो चुका है, उसका पाथ सेट हो चुका है। और अब इसके बाद हम पाइथन को एग्जिस्ट मार देते हैं, हम बाहर आ गए, पाइथन के सेल से बाहर आ गए। अब हम अगर हम लोग को कभी-कभी लगता है कि हम लोग का जब पाथ हम देना भूल जाते हैं तो यहाँ पे जब कमांड में हम लोग पाइथन टाइप करते हैं तो वो शो नहीं करता है। तो दूसरा स्टेप होता है कमांड मतलब पाथ को सेट करने के लिए क्या करेंगे, जहाँ पे हम लोग गए थे इंस्टॉल करने, हम लोग ने जैसा ही इंस्टॉल किया था, आप यहाँ पे आएंगे, नीचे पाइथन जहाँ लिखा ये देखिए पाइथन यहाँ पर 3.8 लिखा है और 3.9। जैसे ही आप यहाँ पे जाएंगे आइडियली लिखा है, इस पर राइट क्लिक करेंगे या मोर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप लिखा होगा open file location, file location पे हम लोग ओपन करेंगे। ये जो दे रखा होगा ऊपर U R L C directory user user app data roaming Microsoft window start menu program Python 3.8.9, इसको सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल सी कर लेंगे, कॉपी कर लेंगे। कंट्रोल सी का होता है शॉर्टकट होता है कॉपी का, कंट्रोल सी कॉपी का होता है शॉर्टकट। तो अब आप क्या करेंगे, हम लोग फिर कमांड पर ओपन करेंगे, कमांड ओपन करेंगे। अब यह करेंगे क्या, हम लोग एक कमांड लिखेंगे सेट पाथ करने के लिए। किसका सेट पाथ, पाइथन का सेट पाथ, सेट पाथ करने के लिए यहाँ लिखेंगे सेट पाथ इक्वल टू और यहाँ पे कॉपी कर देंगे इसको पाथ को, ठीक। जैसे इसको कॉपी करेंगे, इंटर करेंगे, हमारा पाथ सेट हो चुका है, ठीक। ये दूसरा तरीका होता है। और तीसरा तरीका ये होता है कि हम लोग इसका पाथ को कॉपी करेंगे, ठीक। उसके बाद क्या करेंगे, अपने दिस पीसी में जाएंगे और यहाँ राइट हैंड क्लिक करेंगे और यहाँ जब क्लिक करेंगे एक बॉक्स खुल के आएगा, यहाँ सबसे नीचे लिखा होगा प्रॉपर्टीज, उस पर क्लिक करेंगे हम लोग। यहाँ पे लिखा होगा अपने हाथ देखिएगा राइट हैंड साइड में एडवांस सिस्टम सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे, एक डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आएगा, नीचे लिखा होगा इन्वायरमेंट वेरिएबल, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिएगा जैसे लिखेंगे यहाँ पे लिखा है पाथ, ये अगर आप लोग पाथ हमारा ऑलरेडी सेट है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है पाथ सेट करने की। अगर आपको पाथ नहीं सेट है तो आप यहाँ पे क्लिक करिए, न्यू पे क्लिक करिए और यहाँ पे वेरिएबल का नेम दे दीजिए, पाइथन दे दीजिए या पाथ दे दीजिए, तो और यहाँ पे अपना वैल्यू को पेश किया। वैल्यू क्या होती है? एड्रेस, जो आपका पाइथन का जो पाथ है, लोकेशन का जो लोकेशन है उसको हम कॉपी करके जो लाए थे यहाँ पे उसको पेश कर देंगे और ओके कर देंगे तो हमारा पाथ यहाँ पे शो करने लगेगा, ठीक। और यहाँ पे ओके कर देंगे और फिर ओके कर देंगे तो हमारा पाइथन का पाथ क्या हो गया, सेट हो गया। अगर आपका पाइथन के पास सेट हो गया, आप कैसे चलेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट में ओपन करेंगे और यहाँ पे जैसे ही पाइथन टाइप करेंगे आपको बता देगा पाइथन आपके में इंस्टॉल है, उसका वर्जन दिखा देगा सबसे टॉप पे और ये सेल खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग पाइथन की कोडिंग कर सकते हैं, ठीक। इसको बाहर जाने के लिए कमांड सेल से एग्जिट का कमांड होता है, आप इससे बाहर आ जाएंगे। ये तो हुई हमारी बात कि कैसे हम लोग पाइथन को इंस्टॉल करेंगे, कैसे उसका पाथ सेट करेंगे। पाथ सेट करने के हम लोग ने तीन तरीके देखे। हम अगले वीडियो में पाइथन का बेसिक से स्टार्ट करेंगे कि पाइथन का बेसिक क्या होता है, कैसे यूज़ करते हैं, बेसिक कौन सा पढ़ेंगे, ये आने वाली वीडियोस में हम लोग पढ़ेंगे। तब तक के लिए थैंक यू एवरीवन।